नमस्कार दोस्तों मैं हूँ मंतोस और स्वागत करता हूँ अपने इस वीडियो में आप सभी दोस्तों का तो दोस्तों चलिए आज हम बात करते हैं कि मार्केट में हमें परचार परसार जो हमारा परचार परसार का माध्यम होता है वो हमारे बेवसाय को ग्रोथ करने के लिए कितना कारगर साभित होता है चलिए, तो आगे बढ़ने से पहले हम चाहेंगे कि आप लोग एक बार वीडियो को लाइक कर दे और फिर हम आगे बढ़ते हैं, देखिए ये एक पोस्टर है, पोस्टर जैसा की आप लोग देख रहे हैं ये हमारे ही प्रेस का पोस्टर है इसको हमने जगा जगा पे करीब इदर 10-12 गाओं में हमने चिपकवा दिया है ये 1000 पिस निकाले थे और उसको चिपकवा दिया देखिए, हम क्या करते हैं कि अभी सीजन अफ चल रहा है छोटे मोटे काम हो रहा है, इस प्रियर्ड में हम अपना पोस्टर निकालते हैं और उसको गाओं में हम चिपकवा देते हैं और एक बार फिर हम नौंबर के आसपास ये ऐसा करते हैं कि हम कुछ पोस्टर फ्लेक्स होगा रहा, जगा जगा पे लगवा देते हैं कम से कम फ्लेक्स नहीं, तो आप पोस्टर जो कागज के पोस्टर होते हैं उसे प्रिंट करके आप जगा जगा पोल हो गए रहे या दिवार हो गए रहे पे आप जगा जगा उसे चिपकवादे जखिए परचार परचार हमारे बेवसाई के गोश बहुत ही बेंत्रिन भूमिकानी भाते हैं अगर परचार परचार आपका नहीं होगा तो देखिए हमारे जो भी बेवसाई आप करते हो आप प्रिंटर्स हो या अधर कुछ भी हो इसमें दो बाते माहिने रखती है आपके पास कितना हो क्वालिटी हो क्वालिटी तो जरूरी है लेकिन आपके पास क्वालिटी है और आपका परचार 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 नहीं है तो फिर आपका क्वालिटी किसी काम का नहीं है क्यों लिएपग पायमाना इसका हो गया है, बड़ा पायमाना हो गया है। बैधर रहेंगे, उनके नजर में आईगा कि यह प्रिंटिक प्रेस वाला है, यह दुकान वाला है। तो उसका एक बहुत बेदरिन परचार-परचार होता है और परचार-परचार जब आपका होगा तो आपके पास लोग जरूर आएंगे देखी परचार-परचार से क्या होता है कि जब कहीं भी पोस्टर लगा हुआ है वो पढ़ेंगे सुभम प्रिंटर्स तो मनलेजे कि इदर दो-चार और भी प्रिंटर्स है उसको नहीं जानते है लेकिन इसको कहीं न कहीं ओ पोस्टर ओगरे के माध्यम से देखे है तो उन लोगों के जिनको नहीं जानते है उनके अपक्छा इस पोस्टर के माध्यम से ही जिनको जानते है सुभम प्रिंटर्स को जानते हैं तो उस पे ज्यादा खेद करेंगे देखी आप एक बात मान लिजिए आप दो साभून को ले लिजिए एक जगा है लाइट बॉआ और दूसरी जगा है एक अधर जो भी पोड़क्ट हो एक अधर बिना नाम काई रख लिजिए जिसे आप नहीं जानते हैं और उनों का सेमी रेट हो तो आप किसे लेना चाहेंगे वाजीब है मेरा राय होगा कि मैं लाइफ बॉआ लूँगा कि उसका परचार मैंने देखा है और परचार परचार के माध्यम से ऐसा होता है कि कस्टमर जो खरीदने वाला है उसके साथ एक रिलेशन बन जाता है यानि जान पाचान जान पाचान एक बहुत बड़ी मायने रखता है किसी भी छेत्र में जान पाचान अगर आपके जान पाचान काई कोई बेक्ति मिला तो आप उसके फेथ कर जाएंगे बिल्कुल पूरी तरीके से आप उसे एक बार भी देखे हैं तो आप उसके विश्वास कर कर सकते हैं तो इस बात को आप लोग पूरी तरीके से समझे कि परचार परचार का ओ माध्यम है जिस माध्यम से हम कॉस्टमर यानि आम जनता के बीच में हम अपना रिलेशन कायम कर लेते हैं एक विश्वास का और विश्वास का जब रिलेसन कायम हो जाएगा तो ओ आपके पास जरूर आएगा यहां भाई इस हुट मैंने पोस्टर में देखा था इसे मैंने फेस्बूक में देखा था इसका कलेंडर तो अमारे घर में लगा उया यार फॉस्ट जनुवरी पे या तुमने जब भी दिया था मेरे घर में लगा इस से हमारा जो customer के साथ है एक बहुत ही नज़्दिक का relation बन जाता है और उस relation के आधार पर वो हमारे पास आएगा अब हमारे पास हो आएगा तो हमारा माल लिजए कि केवल पर चार पर सारी माध्यम नहीं रखता है इसमें माध्यम ये भी रखता है कि उसके साथ साथ हमें quality भी होनी चाहिए बेहतरीन काम करने की अगर बेहतरीन काम नहीं होगा तो माल लिजे कि मार्केटिंग तो हम कर लेंगे लेकिन मार्केटिंग को अगर फेद फुली हम माल लिजे कि उसे डिलेवरी और पूरी क्वालिटी के साथ हम नहीं दे पाए तो ये थोड़ा प्रोब्लम हो जाएगा आगे चलके हमारे लिए तो परचार परसार के साथ साथ हमारे पास quality भी होनी चाहिए इस बात को आप लोग बेहतर ढंग से समझे देखिए एक हमारे दोस्त है इसकूल वाले हैं आजकल तो इसकूल बहुत ही इसकूल खूल रहे हैं प्राइवेट इसकूलों की त 500-600 लड़के हैं जब हम उनके पास गए हुए थे आज 3-4 रोज ही हुआ तो उनसे बाट कर हमारी जो उसके प्रिंस्पल है उनसे बाते हुई करी आदे गंटे तक उन्होंने कहा मुझसे कि मैं अपने परचार परसार पे अपने आमदनी का कम से कम 20-25 फिस दी हिसा इस पे खर्च कर देता हैं और ये बात सही भी है वो परचार परसार के लिए ही मुझे बुलाये थे उनका पोस्टर निकालना था और खुछ फ्लेक्स निकालना था तो मैंने कहा कि इतनी बड़ी आतो हां इतनी ही बड़ी हमें खर्च करनी पड़ती है क्योंकि इसमें ज्यादा से ज्यादा हमें फोकस दिखाना पड़ता है अंदुरुली तो मालेजे की बचे ही जानते हैं लेकिन जो फोकस है इसका वहीं गारजियन देखते हैं और उसी के आधार पे वो हमारे पास आते हैं तो परचार परसार हमारे बेवसाय के लिए बहुत या बड़ी-बड़ी कंप परचार परसार नहीं आए तो वह मार्केट से दिरे-दिरे आउट हो जाएंगे तो इसलिए परचार परसार आप जो भी काम करें उसका परचार परसार होना बहुत ही पहतरी जरूरी है देखी अब एक आउट से हम बात ले रहा है आज हमारे मोदी जी की सरकार है तो मोदी जी की सरकार माल लिजे की बहुत ही परचंड बहुमत से आजाई हुई है लेकिन उनके पार्टी या उनके जो भी मोदी जी है हमारे तो उनके जो काम वो करते हैं उसकी Advertising बहुत बहुत बहतरी इंढ़न से ओलो करते हैं इस बात को आप लोग सोचियेगा कि जो भी वो काम करते हैं इसी नहीं है कि जो अदर सरकारे थी वो काम नहीं करती थी लेकिन उसकी marketing वो उतनी बेहतरीन डंग से नहीं कर पाती तिक इसलिए वो पिछड़ चुके हैं लेकिन हमारे मोदी जी है तो ये काम तो करते हैं काम के साथ साथ माल लिजे कि उसका advertise आम जंता जंता तक उसका advertise उनके कानों में क्या वाई ये जंधन योजना है हमने इतने लो है कि हाँ भाई ये सरकार बेहतर काम कर रही है तो इसलिए वो फिर से यहाँ पे इतनी परचंड बहुमत के साथ उनका काम लिया है और काम के साथ साथ advertise भी है marketing भी है अगर marketing लोग आपको जानेंगे नहीं तो आप quality लेकर क्या करेंगे तो इस बात को आप लोग पूरी तरी परचार परचार करना बहुत ही बेहतरी माइने रखता है आपके growth के लिए अगर आप इसे ही खुल के बैठे रहेंगे और परचार परचार के साथ साथ आप समय भी इसमें धैर भी रखना पड़ता है जैसे जैसे समय बितेगा आपके अंदर quality होगी परचार परचार करते रहेंगे फिर आप एक बेत्री से आप एक बेवसाई बन जाएंगे इसमें कहीं से भी कोई दो राय नहीं तो अब है मालेजे कि सीजन जो है ओफ है छोटे मोटे काम हो रहे हैं इस माध्यम से आप लोग परचार परचार कराईए जब नौवंबर आता है उसमें आप लोग क्लेंडर जो होते हैं उसके नीचे आप अपने प्रिंटर्स का नाम लिखवा कर लोगों में डिस्टिब्यूट करा दीजे जिसके जिसके यहाँ डिस्टिब्यूट करा देंगे आप गरांटी लिखा लिजे को दूसरे के यहाँ कभी नहीं जाएगा आप ही के पास आएग को समझाना था एडवर्टाइज का मौत तो परचार परचार का मौत तो मुझे लगता है कि मुझे जहां तक अन्वो था या जहां तक मैं समझ पाया हूँ आप लोगों को मैंने समझाया और बाकी मान लिजे कि आप लोग की इसो फ्लोग करेंगे तो बहुत बेतरीन रिज का मौत करेंगे जहां तक मैं।